हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है साथियों Exam Drishti पर। गाइज आज की डेट है 26 अगस्त 2022 और डेली CURRENT AFFAIRS सेशन में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है मंगेश कुमार और साथियों आज हम डिस्कस करने वाले हैं डेली CURRENT AFFAIRS यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS को यहाँ पर, और बहुत अच्छा कंटेंट है, शानदार एकदम सेशन होने वाला है साथियों। स्टैटिक जी के बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली हम लोग एक्सप्लेनेशन के साथ में यहाँ पर डिस्कस करेंगे और जल्दी से आप सभी लोग सेशन को शेयर कर देंगे साथियों। जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। क्लियर? देखिए जल्दी से आप सबसे पहले तो आप सभी लोग जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि आपके जो यार दोस्त हैं वो सभी जुड़ जाएं और फिर हम जो अपना सेशन स्टार्ट करते हैं साथियों, है ना। तो सबसे पहले आप लोग इसकी पीडीएफ की आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। पीडीएफ कहाँ से मिलेगी? तो देखिए पीडीएफ जो है आपको इसकी हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। क्लियर? इसकी लिंक तो साहब इसकी लिंक जो है वो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। नेक्स्ट है हमारा जो एप्लीकेशन है, तो साथियों हमारे जो एप्लीकेशन को भी आप लोग जल्दी से डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आप कहेंगे सर इसकी जो है लिंक कहाँ पर है, तो हम भी वही कहेंगे कि इसकी जो लिंक है गाइज वो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो इन दोनों कामों को आप सबसे पहले कर लीजिएगा क्योंकि आप लोगों के लिए पीडीएफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना पीडीएफ को आप लोग रिवाइज नहीं कर पाएंगे, है ना। इन वीडियोस को आप लोग ढूंढते रहेंगे, तो पीडीएफ आपके पास में होनी जरूरी है क्योंकि एक बार वीडियो देखने के बाद में साथियों रिवीजन जब करेंगे आप लोगों के लिए तो सब कुछ आपके माइंड में एकदम घुस जाएगा, पहली बात। दूसरी चीज, एप्लीकेशन भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है साथियों जितना कि आपको एग्जाम क्रैक करना, क्योंकि देखिए जितने भी हमारे सेशंस हैं वो सभी यहीं पर, हमारा जो पेड कोर्स हैं जिनको आप खरीदने वाले हैं वो सब यहीं पर मिलेंगे, है ना। इसके अलावा हमारे कोर्सेज की जानकारी, बैचेज, और आप अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी आपको प्रीवियस ईयर के पेपर्स चाहिए वो यहीं पर मिल जाएंगे आप लोगों को। और इसके अलावा बहुत सारा कंटेंट, कोर्सेज और, और सारी और सारे लेक्चर्स वगैरह यहीं पर आपको मिलेंगे। तो इस एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, Exam Drishti के एप्लीकेशन को। इसकी लिंक तो इसकी लिंक जो है साथियों वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। क्लियर? तो चलिए दोस्तों आज के हम जो सेशन शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन, ये हमारे स्मार्ट कोर्सेज चल रहे हैं साथियों। अभी फिलहाल 77% का भारी भरकम डिस्काउंट चल रहा है और ये डिस्काउंट साथियों 31 अगस्त तक है। और हम अगर मिशन एसडीएम 2.0 की बात करें गाइज, तो देखिए मिशन एसडीएम 2.0 अगर आप यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप लोगों को साथियों स्मार्ट क्लासेस मिलेंगी, यहाँ पर लाइव क्लासेस और रिकॉर्डेड क्लासेस दोनों ही तरह की क्लासेस आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी।
और यूपीपीसीएस के जो पेपर्स हैं, प्रीलिम्स, मेंस और इवन इंटरव्यू की भी आप लोगों को यहाँ पर शानदार तरीके से तैयारी कराई जाएगी गाइज। प्रीलिम्स की मैं बात करूँगा आपसे तो देखिए प्रीलिम्स का जीएस पेपर वन और जीएस पेपर टू दोनों ही पेपर्स की यहाँ पर तैयारी कराई जाएगी। और मेंस में मेंस में जीएस पेपर वन, टू, थ्री, फोर, इसके अलावा जो जनरल हिंदी और जनरल हिंदी के अलावा साथियों एसे, इन दोनों की भी यहाँ पर तैयारी आप लोगों के लिए कराई जाएगी। देखिए जनरल हिंदी बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस में आप लोगों के मेंस के लिए। इसके अलावा ऐसे तो इंपॉर्टेंट है ही मेंस को क्लियर करने के लिए, क्योंकि देखिए ऐसे अपने आप में ही एक पूरा एक सब्जेक्ट होता है, एक पेपर है, और ये आप लोगों की रैंक को बढ़ाने में और एग्जाम को क्लियर करने में बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है ऐसे। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए साथियों साथियों तो यहाँ पर डेली बेसिस पर ऐसे राइटिंग की प्रैक्टिस आप लोगों को कराई जाएगी, क्लियर। और यहाँ पर इसके अलावा और बातें करें तो ये जो बैच है साथियों बाईलिंगुअल बैच होगा, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों ही मीडियम्स के, अगर आप कोई सी भी मीडियम में आप तैयारी कर रहे हैं तो दोनों ही मीडियम्स के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब यहाँ पर तैयारी आप लोगों को हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम्स में कराई जाएगी। अब बात आती है ये बैच कब से शुरू होगा, तो देखिए साथियों ये जो बैच है दोस्तों ये शुरू होगा पाँच नहीं अगस्त नहीं सॉरी पाँच सितंबर, पाँच सितंबर से ये बैच शुरू हो रहा है। उसी प्रकार जो गाइज हमारा जो समर्पण बैच है, अगर आप आर ओ ए आर ओ की तैयारी कर रहे हैं, जैसा कि वैकेंसी आने वाली हैं, दो एक महीने में लग रहा है, टाइम लग जाएगा अभी वैकेंसी आने में, तो इसके लिए आप लोग अगर तैयारी करना चाहते हैं तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतर बैच हो सकता है। अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, अपनी तैयारी को अलग लेवल पर ले जाना चाहते हैं साथियों, यहाँ पर आप लोगों को 300 घंटे की स्मार्ट कार्यक्रम आपको प्रदान की जाएंगी और प्रतिदिन दो लाइव क्लासेज होंगी, रिकॉर्डेड क्लासेज भी होंगी। सभी जो क्लासेज हैं वो एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। और क्लास का मीडियम क्या होगा, तो गाइज क्लास का मीडियम हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में होगा। साप्ताहिक एवेल्युएशन आपको कराया जाएगा, यानी कि वीकली एवेल्युएशन हो जाएगा, हो, मतलब कराया जाएगा। आप लोगों की तैयारी को परखा जाएगा, क्या आपकी तैयारी सही ढंग से चल रही है या फिर नहीं चल रही है, क्लियर। और अब ये जो 77% डिस्काउंट की बात आती है तो साथियों ये जो डिस्काउंट मिलेगा ना आप लोगों को, आपको कुछ नहीं करना, सिंपली कोड यूज करना है E D four double zero. जब आप इस कोड को यूज करेंगे तो गाइज आप लोगों के लिए डिस्काउंट अवेल हो जाएगा, ठीक है, अवेलेबल हो जाएगा डिस्काउंट। इसके अलावा फीस वगैरह और बाकी सारी जानकारियों के लिए आप हमारे इन नंबर्स पर जरूर कॉल करिए और इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। क्लियर दोस्तों, ये थी जानकारी हमारे कोर्सेज के बारे में, स्मार्ट कोर्सेज के बारे में। मिशन एसडीएम चल रहा है, मिशन एसडीएम 2.0 मतलब ये जो है शुरू होने वाला है, स्टार्ट होने वाला है 5 सितंबर से। 77% जो डिस्काउंट है उसका फायदा उठाइए, क्लियर। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं हम आज के सवाल का।
शुरुआत करते हैं हम, और जो हमारा पहला सवाल है साथियों वो है कि किस देश ने हाल ही में भारत के साथ अपने राजनयिक संबंधों के 75 वर्ष पूरा होने पर डाक टिकट जारी किया। डाक टिकट ये आप यहां पर देख सकते हैं, ये देखिए यहां पर पिछहत्तर सेवेंटी ईयर्स लिखा हुआ है। ये इंडिया का मैप है और ये है इजिप्ट का मैप। तो इजिप्ट ने यानी कि मिस्र ने साथियों 75 वर्ष हमारे मिस्र के साथ में राजनयिक संबंधों के शुरू हो रहे हैं, मतलब 75 वर्ष पूरे हुए हैं और उस, उस उपलक्ष्य में मिस्र ने डाक टिकट जारी किया है। तो राइट आंसर यहां पर है साथियों बी। कब शुरुआत होती है? देखिए देश कब आजाद होता है साथियों? देश आजाद होता है 1947, 15 अगस्त 1947 को आजाद होता है। देश यानी कि आजादी मिलने के 3 दिन बाद 18 अगस्त 1947 को भारत और मिस्र के राजनयिक संबंध स्थापित होते हैं। तो ध्यान रखिएगा, डिप्लोमेटिक रिलेशन जो पूरे हुए हैं 75 वर्ष, उसके लिए एक डाक टिकट जारी किया है किसने? मिस्र ने। क्लियर सारी बातें। इसके बारे में और चीजें देखते हैं। देखिए यहां पर देखिए, मिस्र ने भारत के साथ राजनयिक संबंधों की 75वीं वर्षगांठ, वर्षगांठ पूरी हुई है और उसके उपलक्ष्य में एक डाक टिकट जारी किया है। कब शुरू हुए थे? स्वतंत्रता जब आजादी मिली थी देश को तो उसके 3 दिन बाद 18 अगस्त 1947 को भारत की जो आजादी मिली थी, भारत को एक देश के रूप में मान्यता दी थी किसने? इजिप्ट ने। इसको इंग्लिश में इजिप्ट भी बोला जाता है गाइज, है ना। 1950 के दशक में दोनों देश और भी ज्यादा करीब आए और उसके परिणाम स्वरूप दोनों देशों ने एक संधि करी और संधि थी ऐतिहासिक मैत्री संधि, यानी दोनों देश आगे से मैत्री भावना को बढ़ाएंगे, दोनों देश आगर के आगे मिलकर के चलेंगे और साझे विकास को बढ़ावा देंगे। ये इस मै-, ऐतिहासिक मैत्री संधि के तहत इन्होंने दोनों देशों ने क्या किया था, यहां पर ये संधि करी थी। अब इसके अलावा देखिए एक ये जो एक फाइटर है, जेट फाइटर, इसका नाम है, इसका नाम आप लोग याद रखिएगा, हेलन 300 जेट फाइटर। ये जो जेट फाइटर ये जो बनाया गया था साथियों, ये भारत और मिस्र ने जॉइंटली डेवलप किया था, जॉइंटली इसको मैन्युफैक्चर किया था, आप लोग याद रखिएगा। और नेक्स्ट, भारत और मिस्र के बीच में द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास होता है, कौन सा? Exercise desert warrior. क्लियर? कौन सी एक्सरसाइज? एक्सरसाइज डेजर्ट वॉरियर किस किस के बीच में होता है गाइस? ये होती है भारत और इजिप्ट के बीच में। ये बाइलेटरल, अ, मिलिट्री एक्सरसाइज है, आप लोगों को याद रखना है। तो ये सारी बातें हमने यहाँ पर इस पूरे टॉपिक के बारे में डिस्कस करी कि भाई हमारे जो 75 ईयर कंप्लीट हुए हैं भारत और मिस्र के साथ में, तो उसके उपलक्ष्य में मिस्र ने एक डाक टिकट जारी किया है। 18 अगस्त 1947 को दोनों देशों के राजनयिक संबंधों की शुरुआत होती है। हेलन 300 जेट फाइटर किसके द्वारा? भारत और मिस्र के द्वारा डेवलप किया गया। तो ये सारी बातें और एक्सरसाइज डेजर्ट वॉरियर, सारी बातें हमने डिस्कस करी। अब आप मिस्र का यहाँ पर मैप देखिए गाइज, ये है इजिप्ट।
अफ्रीकन कंट्री है एक, और केवल अफ्रीका नहीं, इसकी सीमा जो है यहाँ एशिया में भी लगती है। क्लियर? यहाँ पर आप देख रहे हैं ये है आसवान। आसवान बांध कौन सी नदी पर है? बहुत ही जो हमारी वर्ल्ड की जो सबसे लंबी नदी है नील नदी, उस पर है आसवान बांध। क्लियर? यहां पर है रेड सी और इधर है सऊदी अरबिया। तो सऊदी अरेबिया यहां पर एक पेनिनसुला है साथियों, सिनाई पेनिनसुला। आप लोग इस सिनाई पेनिनसुला का नाम भी याद रखना, कहां पर है ये? ये इजिप्ट में है, याद रखिएगा सिनाई पेनिनसुला। यहां से होकर के स्वेज नहर जाती है और ये जो है स्वेज नहर से मेडिटेरेनियन सी में जुड़ता है रेड सी। क्लियर? स्वेज नहर के थ्रू। गाजा स्ट्रिप्स यहाँ पर है, ये जॉर्डन है, जॉर्डन नदी भी यहीं पर आती है, स्वेज कैनाल यही है, ठीक है, और ये इजराइल है। यहाँ पर लीबिया है, अफ्रीकन कंट्रीज, और इधर सूडान से इसकी बाउंड्री लगती है। ये नदी नील नदी आ रही है और नील नदी यहाँ पर आकर के गिर जाती है मेडिटेरेनियन सी में। क्लियर दोस्तों, ये सारी बातें हमने मैपिंग के साथ में डिस्कस करी। आगे चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट सवालों को देख लेते हैं। देखिए, इजराइल, इंडिया और इजराइल के बीच राजनयिक संबंधों की कौन सी कौन सी वर्षगांठ मनाई जा रही है? तो गाइस इंडिया और इजराइल के बीच में तीसवीं वर्षगांठ मनाई मनाई जा रही है, ध्यान रखिएगा, इंडिया और इजराइल के बीच में। क्लियर? कॉप 27 किस देश में होगा? ये होगा गाइस मिस्र में, नवंबर में। कॉप 27 क्या है ये? Conference of parties, UNF triple C का जो एक कॉन्फ्रेंस जो होती है प्रतिवर्ष, ये होती है, ठीक है ना, प्रतिवर्ष यहाँ पर अलग अलग देशों के जो राष्ट्र अध्यक्ष हैं वो भाग लेते हैं और क्लाइमेट चेंज से कैसे निपटा जाए इन सब चीज़ों पर यहाँ पर डिस्कशन होता है। जैसे कि कॉप बात करें कॉप 21 जो कि हुआ था पेरिस में, है ना, कॉप 21, कॉप 22, कॉप 26 कहाँ पर हुआ था? कॉप 26 कहाँ पर हुआ था? जल्दी से आप लोग आंसर करेंगे। कॉप 26, COP 26 कहाँ पर हुआ था? तो मैं आपको बता दूं, देखिए ये हुआ था गाइस ग्लासगो, स्कॉटलैंड, ग्लासगो में हुआ था। नेक्स्ट है आसवान बांध। आसवान बांध अभी हमने देखा था कहाँ पर है ये, ये देखिए यहाँ, यहाँ पर देखिए, ये है आसवान बांध, ये यहाँ पर है और इजिप्ट में है, और कौन सी नदी पर है? नील नदी पर है। सबसे लंबी नदी कौन सी है विश्व की? ये है नील नदी। कहाँ से निकलती है ये? ये साथियों दुनिया की सबसे लंबी नदी है नील नदी, और ये किस झील से निकलती है गाइस? ये निकलती है विक्टोरिया झील से। आप लोगों को याद रखना है, विक्टोरिया झील से कौन सी नदी निकलती है? ये नदी निकलती है आ, नील नदी। नेक्स्ट, अफ्रीका की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला। गाइस अफ्रीका की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला ये एटलस पर्वत श्रृंखला है। और ये अफ्रीका के देखो जो यहाँ पर ये बात करें हम, ये ऐसे करके ऐसे ऐसे ये बनता है अफ्रीका, है ना, तो ये यहाँ पर इस वाले एरिया में है एटलस पर्वत श्रृंखला, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी ये है गाइज माउंट किलिमंजारो। तो आप लोगों को याद रखना है, इन सारी बातों को हमने ये डिस्कस करी। अब आगे चलते हैं। अगला जो हमारा सवाल है गाइज वो है, हाल ही में किस देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली यात्री ट्रेन लॉन्च की है? गाइज बिल्कुल, हाइड्रोजन को कौन सा ईंधन बोला जाता है? भविष्य का ईंधन बोला जाता है, क्योंकि साथियों हाइड्रोजन से पॉल्यूशन बिल्कुल भी नहीं होता है, है ना, क्योंकि इसमें क्या प्रयोग किया जाता है, इसमें जो प्रोडक्ट बाई प्रोडक्ट जो निकलता है वो निकलता है पानी, वाटर के रूप में निकलता है, वाटर वेपर्स। तो ध्यान रखिएगा इससे पॉल्यूशन होता नहीं है। दुनिया की पहली ट्रेन ये यहां पर आप देख सकते हैं, किस देश ने लॉन्च की है गाइस? ये लॉन्च की जर्मनी ने। क्लियर, जर्मनी ने शुरू कर दिया यहाँ पर यात्रा। और इसके बारे में अगर जाने यहाँ पर हाइड्रोजन जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन गैस से चलने वाली ये दुनिया की पहली ट्रेन है और ये लॉन्च करी है जर्मनी ने। इसके बारे में बात करें, देखिए अभी फिलहाल इसको 100 किलोमीटर के दायरे में इसको चलाया जाएगा, यानी कि दो शहरों के बीच में जो चलाया जाएगा उनकी दूरी कितनी है, 100 किलोमीटर। और दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन है ये, लॉन्च कर दी गई है। किसने बनाया है इसको? इसको साथियों बनाया है फ्रांस की एक कंपनी है, रेल ट्रांसपोर्ट कंपनी, जिसका नाम है अल्स्टोम। ये आप नाम याद रखिएगा। किस कंपनी ने बनाया है? अल्स्टोम ने बनाया है। और ट्रेन ट्रेन में कुछ फ्यूल सेल लगाए गए हैं जो कि हाइड्रोजन को ऑक्सीजन से मिलाकर के ऊर्जा पैदा करते हैं। हाइड्रोजन को ऑक्सीजन में मिश्रित किया जाएगा और उसके बाद में यहाँ पर एनर्जी पैदा होगी और उससे यह ट्रेन चलेगी। और इसके बदले में क्या होगा, इसमें उत्सर्जन, जैसे मैंने अभी बात करी कि पानी और भाप का उत्सर्जन होगा, कार्बन का उत्सर्जन इससे नहीं होता, इसलिए ये भविष्य का ईंधन है, पॉल्यूशन इससे नहीं होता है। इको फ्रेंडली ट्रेन है, जैसा हमने बात करी, पर्यावरण को, हमारा जो एनवायरनमेंट है उसको इससे बिल्कुल भी नुकसान नहीं होता है। और एक बार में ये करीब कितने किलोमीटर तक का सफर तय करती है, 1000 किलोमीटर तक का। तो ये बातें भी आप लोगों को याद रखना है। इसकी रफ्त, अधिकतम रफ्तार कितनी है, तो गाइज इसकी जो स्पीड है वो 140 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये सारी बातें हमने इस दुनिया की पहली हाइड्रोजन गैस से चालित जो ट्रेन है उसके बारे में बात करी। इसको जर्मनी में लॉन्च किया गया है, 100 किलोमीटर के दायरे में अभी इसको चलाया जाएगा। फ्रांस की कंपनी है एक अल्स्टॉम, उसके द्वारा इसको डेवलप किया गया, मैन्युफैक्चर किया गया है। हाइड्रोजन को ऑक्सीजन में मिलाकर के ये ऊर्जा पैदा करती है और उससे ये ट्रेन आगे चलती है। और बाई प्रोडक्ट के रूप में या हम कह सकते हैं उत्सर्जन के रूप में ये पानी और भाप का उत्सर्जन करती है। इको फ्रेंडली ट्रेन है, 1000 किलोमीटर तक चल सकती है एक बार में और इसकी अधिकतम रफ्तार है 140 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये सारी बातें हमने इस ट्रेन के बारे में डिस्कस करी। साथियों बहुत ही शानदार एकदम जबरदस्त सेशन है, जबरदस्त कंटेंट के साथ में, तो जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिएगा। हम आगे चलते हैं और यहां पर मैप देख लेते हैं जर्मनी का। ये तो मैप है गाइज यूरोप का, क्लियर, ये यूरोप का मैप है और यहां पर ये जर्मनी देख सकते हैं, ये ये जर्मनी यहां पर आप देख रहे हैं ना, ये है जर्मनी। इसी का बड़ा मैप ये है यहां पर, ये जर्मनी है, बर्लिन इसकी कैपिटल है। इसकी अगर बाउंड्रीज की बात करें तो इसकी बाउंड्रीज नॉर्थ में बाल्टिक सी से लगती है, इधर नॉर्थ सी से लगती है। यहाँ पर ईस्टर्न कंट्रीज हैं इसकी, पोलैंड, चेक रिपब्लिक, ऑस्ट्रिया से साउथ में और स्विट्जरलैंड से इसकी बाउंड्री ये शेयर करता है। वेस्टर्न साउथ में ये जो फ्रांस से अपनी बाउंड्री शेयर करता है और वेस्ट में बेल्जियम से और नीदरलैंड से अपनी बाउंड्री शेयर करता है जर्मनी। राइन नदी जर्मनी की बहुत ही एक इंपॉर्टेंट नदी है और इसके अलावा डेन्यूब नदी, तो इन दोनों नदियों के नाम भी आप लोग याद रखने हैं, राइन नदी और डेन्यूब नदी, ये जर्मनी से होकर के ही बहती हैं। ये सारी चीज़ें हमने जर्मनी के बारे में डिस्कस करी। अब कुछ इंपॉर्टेंट सवालों को देख लेते हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज।
भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ कहां पर किया गया है? पुणे में। याद रखिएगा, अभी हाल ही में इसको लॉन्च किया गया था, शुभारंभ किया गया था। भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस है, यानी कि इसमें हाइड्रोजन का प्रयोग किया जाएगा, हाइड्रोजन और हवा का यानी कि एयर का इसमें प्रयोग किया जाएगा, केवल पानी ही इससे उत्सर्जित होगा। तो ये भी एक क्या है, भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस है और पुणे में इसका प्रयोग किया गया है। सी एस I R और के पी I L जो लिमिटेड है, के पी I T, उस लिमिटेड के द्वारा इसको बनाया गया है। आप लोगों को याद रखना है। भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन गैस को बोला जाता है क्योंकि ये पॉल्यूशन फ्री होती है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत की पहली double decker AC electric decker नहीं डेकर एसी इलेक्ट्रिक बस का शुभारंभ कहां पर किया गया है? तो गाइस ये किया गया मुंबई में, आप लोगों को याद रखना है। भारत का पहला हाइड्रोजन द्वारा संचालित ई वाहन ये है साथियों मिराई कार। कौन सा है? मिराई कार, आप लोगों को नाम याद रखना है मिराई कार का। भारत का पहला हाइड्रोजन द्वारा संचालित वाहन है और ये कार जो है किस कंपनी ने बनाया है? इसको बनाया टोयोटा के द्वारा। क्लियर। नेक्स्ट है बायोमास हाइड्रोजन प्लांट कहां पर है ये? ये खंडवा में है, आप लोगों को याद रखना है। आप मुझे नीचे एक सवाल का आंसर करिए कि बायो सीएनजी प्लांट ये कहां पर है, ठीक है। और नेक्स्ट मुझे बताइए ग्रीनफील्ड, ग्रीनफील्ड बायोमास जो है ये प्लांट ये कहां पर है? जल्दी से आप लोग आंसर करेंगे इनका, हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट, ये भी जर्मनी से ही संबंधित है। 2020 के यूनेस्को शांति पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? अब देखिए आप कंफ्यूज मत कर जाइएगा, कर जाइएगा बिल्कुल। ये नोबेल शांति पुरस्कार नहीं है, यूनेस्को शांति पुरस्कार है। इसका और आधिकारिक नाम भी कुछ और है, वो भी हम देखेंगे, लेकिन अभी फिलहाल आप ये जान, ये जानिए कि इसका जो है नोबेल शांति पुरस्कार, पुरस्कार से किसी भी प्रकार का कोई लेना देना नहीं है। यूनेस्को शांति पुरस्कार है, ये बिल्कुल अलग है। क्लियर सारी बातें, पहली चीज। दूसरी चीज, ये 2022 के लिए से किसे चुना गया है? यहां पर आप देख रहे हैं ये कौन है? ये जर्मनी की साथियों पूर्व, ये जो चांसलर हैं और इनका नाम है एंजेला मर्केल। एंजेला मर्केल को लिए चुना गया है। अब ये पुरस्कार जो है यूनेस्को शांति पुरस्कार कब दिया जाएगा इसकी अभी कुछ भी नहीं बताया गया है, इस पर अभी क्वेश्चन है कि ये कब दिया जाएगा, लेकिन इनको नॉमिनेट, इनको जो चुन लिया गया है, जब भी दिया जाएगा इनको दिया जाएगा ये। क्लियर। तो अब जो है आगे चलते हैं, इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए जर्मनी की पूर्व चांसलर है एंजेला मर्केल, इनको क्यों दिया गया है? क्योंकि इन्होंने साथियों 2015 में जो सीरिया, इराक, अफगानिस्तान और इरिट्रिया से 1.2 मिलियन से अधिक शरणार्थी इनके यहां पर आए थे और उनका स्वागत किया था, उनको, उनको अपने देश में जगह दी थी और इसी साहसी निर्णय के लिए ये सम्मान दिया गया है इनको, क्योंकि शरणार्थियों को जगह देने के लिए, शरणार्थियों को शरण देने के लिए इनको ये निर्णय, इनको ये दिया गया पुरस्कार, यूनेस्को का शांति पुरस्कार।
और ये देख रहे हो यहाँ पर शरणार्थियों का स्वागत करने के उनके प्रयासों के लिए 2022 के यूनेस्को शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सभी जूरीज ने एक सहमति इन पर जताई है, एक ही सहमति से, यानी कि सर्वसहमति से इनको ये पुरस्कार के लिए चुना गया है। पुरस्कार का नाम क्या है? देखो, सम्मान का जो आधिकारिक नाम है ना साथियों, वो आइवरी कोस्ट के पूर्व राष्ट्रपति हैं, उनके नाम पर रखा गया है। और उनका जो ऑफिशियल नाम है सम्मान का वो है हेलिक्स होफेट बोगोन यूनेस्को शांति पुरस्कार, इसीलिए इसको यूनेस्को शांति पुरस्कार कहा जाता है। तो आपसे इतना लंबा नाम तो नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में, एग्जाम में केवल इतना पूछा जाएगा कि यूनेस्को शांति पुरस्कार किसको दिया गया है, लेकिन आप लोगों को इसका ऑफिशियल नाम भी पता होना चाहिए। ये फेलिक्स होफोएट बोगेन यूनेस्को शांति पुरस्कार। इसकी शुरुआत कब होती है पुरस्कार की? गाइस, इस पुरस्कार की जो इस सम्मान की शुरुआत उन्नीस सौ नवासी में होती है और यह प्रत्येक वर्ष दिया जाता है। उन व्यक्तियों, संगठनों और संस्थानों को दिया जाता है जो शांति को बढ़ावा देने, शोध करने और सुरक्षित करने के लिए विशेष प्रयास करते हैं, यानी कि शांति को बढ़ावा देने के लिए विश्व में जो प्रयास करते हैं उनको दिया जाता है यूनेस्को शांति पुरस्कार। अब चूंकि साथियों यूनेस्को की बात हो रही है तो यूनेस्को के बारे में बता दूं मैं, यूनेस्को की फुल फॉर्म क्या है? यूनेस्को की फुल फॉर्म है guys United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. इसकी स्थापना होती है 1945 में, 16 नवंबर 1945 को, और इसका जो मुख्यालय है वो पेरिस में है, फ्रांस में। टोटल इसकी जो सदस्य देश हैं वो एक सौ तिरानवे हैं और इसका उद्देश्य है साथियों शिक्षा और संस्कृति के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना, सुरक्षा को बढ़ावा देना। यूनेस्को के द्वारा दो, दो लिस्ट जारी की जाती हैं, विश्व धरोहर और अमूर्त धरोहर। हाल ही में भारत ने अमूर्त धरोहर की सूची में कौन सी आ, सूची मतलब कौन सी धरोहर को नामित किया है, नॉमिनेट किया है? तो जल्दी से आप लोग आंसर करेंगे, हम आगे चलते हैं। यूनेस्को के बारे में डिस्कस किया हमने, हमने यूनेस्को शांति पुरस्कार के बारे में डिस्कस किया। अब हम देख लेते हैं महत्वपूर्ण सवालों को। तो देखिए, नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया है? गाइस, ये सम्मानित किया है मारिया रेसा और दिमित्री मुराटोव को। ठीक है, नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से ध्यान रखिएगा। फील्ड्स मेडल किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? तो गाइज फील्ड्स मेडल जो है ये मैथ्स के क्षेत्र में दिए जाते हैं, गणित के क्षेत्र में दिए जाते हैं। आप लोगों को याद रखना, फील्ड्स मेडल किस क्षेत्र में दिया जाता है? गणित के क्षेत्र में दिया जाता है। चार साल में एक बार दिया जाता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, चार साल में एक बार दिया जाता है। नेक्स्ट, वास्तुकला का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? तो प्रित्जर पुरस्कार को गाइज वास्तुकला का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। और पुलित्जर पुरस्कार, पुलित्जर पुरस्कार गाइज ये संबंधित है पत्रकारिता के क्षेत्र में। तो दोनों चीजों को आप लोग कंफ्यूज मत करिएगा। प्रित्जर पुरस्कार वास्तुकला के क्षेत्र में, जबकि पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में। क्लियर। नेक्स्ट है टेम्पल्टन पुरस्कार। गाइज जो टेम्पल्टन पुरस्कार है 2022 का, वो दिया गया है डॉक्टर फ्रैंक विल्जेक को।
अब जो मैंने अभी हाल ही में आपसे सवाल पूछा था कि भारत ने अमूर्त धरोहर की सूची के लिए अपनी कौन सी धरोहर को या मतलब किसको नॉमिनेट किया है यूनेस्को के लिए, तो वो किया है साथियों जो गरबा नृत्य है, गरबा डांस किसका है, ये है साथियों गुजरात का, तो इसको नॉमिनेट किया है। अमूर्त धरोहर में कितनी, अमूर्त, भारत में कितनी अमूर्त धरोहर हैं, तो ये है चौदह, और जब गरबा को भी शामिल कर लिया जाएगा तो जाएगा तो टोटल हो जाएंगी पंद्रह। क्लियर? चलते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा सवाल है गाइस, हाल ही में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने किस नाम से ऑनलाइन शैक्षणिक मोबाइल गेम लॉन्च किया है? तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन मोबाइल गेम, देखो ये किस कॉन्सेप्ट पर आधारित है पता है? ये आधारित है गाइज मतलब खेलो और सीखो के कॉन्सेप्ट, मतलब खेल खेल में सीखने के कॉन्सेप्ट पर आधारित है ये, खेलो और सीखो के कॉन्सेप्ट पर ये आधारित है। और इसका नाम है गाइज आज़ादी क्वेस्ट, क्योंकि आज़ादी का क्या चल रहा है, अमृत महोत्सव। अमृत महोत्सव क्यों चल रहा है? क्योंकि हम लोग अब की बार पिछहत्तरवां आज़ादी का है, तो ये अमृत महोत्सव चल रहा है। इसी उपलक्ष्य में ये आज़ादी क्वेस्ट जो है ऑनलाइन शैक्षणिक मोबाइल गेम लॉन्च किया है। कि-, किसने लॉन्च किया है? केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने। चलते हैं आगे और इसके बारे में कुछ और चीज़ें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं। देखिए नाम क्या है इसका, नाम याद रखना आप लोगों को इस मोबाइल गेम का, आज़ादी क्वेस्ट इसका नाम है। और इस गेम को आज़ादी के अमृत महोत्सव वर्ष के मौके पर शुरुआत किया है। इससे होगा क्या, देखिए जो हमारे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के जो सेनानी हैं, वो लोग हैं जो उन्होंने हमारे भारतीय जो हमारे आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी थी, उनकी कहानियों को लोगों के सामने लाना है इस गेम के माध्यम से। क्लियर? ये एक online learning mobile game series होगा और इसको डेवलप किसने किया है? इसको भारत सरकार ने जिंगा इंडिया के सहयोग से विकसित किया। ये नाम भी आप लोग याद रखना है। क्लियर? नेक्स्ट है, ये गेम ऑनलाइन गेमर्स के विशाल बाजार में प्रवेश करने और गेम के माध्यम से उन्हें शिक्षित करने का एक प्रयास है, यानी कि गेम खेल खेल में उनको सिखाना है लोगों को। तो आप लोगों को याद रखना है, हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी हैं उनकी कहानियों को लोगों के सामने लाना है, उनके बारे में लोगों को मतलब जागरूक करना है। और इसको केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा लॉन्च किया गया। नाम क्या है? आज़ादी क्वेस्ट। ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी। अब हम कुछ जो इंपॉर्टेंट सवाल हैं हमारे उनको देखते हैं। यहाँ पर देखिए, हाल ही में लकी बिल ऐप किस राज्य द्वारा लॉन्च किया गया है? तो गाइज ये लॉन्च किया गया केरल सरकार द्वारा। क्यों? ताकि जीएसटी चोरी को रोका जा सके। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है, मादक पदार्थों की तस्करी को रोकने के लिए भारत का पहला पोर्टल ये है निदान। मादक पदार्थों की तस्करी को रोकने के लिए है। सुपर वासुकी क्या है? तो दोस्तों ये सुपर वासुकी भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी है, ध्यान रखिएगा, रेलगाड़ी मतलब नहीं है, इसको ध्यान रखिएगा, मालगाड़ी है ये, सबसे लंबी मालगाड़ी, साढ़े तीन किलोमीटर लंबी है, दो सौ पचानवे इसमें डिब्बे हैं, आप लोगों को याद रखना है। टेम्पल 360, टेम्पल 360 पोर्टल साथियों संस्कृति मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था और इसका उद्देश्य है जो भारत में जितने भी टेम्पल हैं उन टेम्पल्स का लाइव प्रसारण लोगों के सामने लाना इस पोर्टल के माध्यम से। तिहान, तिहान क्या है गाइस? तिहान एक प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र है और आईआईटी हैदराबाद के द्वारा इसको उद्घाटन किया गया आईआईटी हैदराबाद में।
क्लियर। नेक्स्ट है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, ये मनाया जाता है गाइस 11 मई को। ये सारी बातें हमने यहाँ पर डिस्कस करी। हमने इस आज़ादी क्वेस्ट जो game, online game, learning game जो लॉन्च किया उसके बारे में डिस्कस किया डिटेल में। हमने महत्वपूर्ण सवाल डिस्कस किए जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आगे चलते हैं और हम अगला सवाल देख लेते हैं साथियों। अगला सवाल है जो हमारा वो है इकहत्तरवीं इंटर सर्विस एक्वेटिक्स चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहां पर किया गया है? तो गाइज ये किया गया है विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम कहां पर है? ये है गाइज आंध्र प्रदेश में। और इसको दूसरा, आजकल इसको किस नाम से जाना जाता है? तो इसको नाम जाना जाता है गाइज वाईजैक। वाईजैक के नाम से किसको जाना जाता है? विशाखापट्टनम को। तो साथियों ये इकहत्तरवीं कौन सी है? इकहत्तरवीं है इंटर सर्विस एक्वेटिक्स चैंपियनशिप है, यानी कि पानी की एक प्रतियोगिता है, एक्वेटिक्स एक्वाकल्चर होता है ना, तो वही प्रतियोगिता है। और इंटर सर्विस का मतलब है कि इसमें जो हमारी तीनों सेनाएं हैं, कौन कौन सी? इंडियन आर्मी यानी कि थल सेना और वायुसेना और इसी सेनाओं के यहां पर प्रतिभागी इसमें भाग लेंगे और इसको विशाखापट्टनम में इसका आयोजन किया गया है। इसके बारे में और डिटेल में जानें तो देखिए, जो ये aquatic inter service aquatics championship command swimming pool पूर्वी नौसेना कमान मुख्यालय कहां पर है? विशाखापट्टनम, वहां पर इसको आयोजन किया गया है। ये एक वार्षिक चैंपियनशिप है और ये सर्विस स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड के तत्वाधान में आयोजित की जाती है। क्लियर। उद्देश्य क्या है इसका? उद्देश्य है साथियों, जो सेना के तीनों अंग हैं उनको राष्ट्रीय और उसके बाद में अंतरराष्ट्रीय एक्वेटिक्स में प्रतिनिधित्व के लिए खिलाड़ियों का चयन करना, ये इसका उद्देश्य है। इसमें कौन-कौन से गेम आयोजित किए जाएंगे? इसमें देखो तैराकी, water polo, spring board, high board dive, ये सभी व्यक्तिगत और टीम स्पर्धाएं इसमें आयोजित होंगी। और चैंपियनशिप में कितने प्रतिभागी भाग ले रहे हैं? तो देखिए तीनों ही सेनाओं से डेढ़ सौ से अधिक पार्टिसिपेंट इसमें भाग ले रहे हैं, आप लोगों को याद रखना है। तो ध्यान रखना है आप लोगों को, इकहत्तरवीं इंटर सर्विस एक्वेटिक्स चैंपियनशिप कहां पर आयोजित हो रही है? ये विशाखापट्टनम में हो रही है। और उद्देश्य क्या है? उद्देश्य खिलाड़ियों का चयन करना है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के लिए सेना के अंदर से। क्लियर। यहां पर आप ये पीआईबी की कटिंग देख सकते हैं। विशाखापट्टनम में इंटर सर्विस एक्वेटिक चैंपियनशिप हुआ शुरू 2022 में। इकहत्तरवीं inter service aquatics championship command swimming pool पूर्वी नौसेना कमान मुख्यालय विशाखापत्तनम में आयोजित की जा रही है। ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर ही ली हैं, आगे चलते हैं। अब देखिए ये विशाखापट्टनम यहाँ पर है, आंध्र प्रदेश का मैप ये देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर है ये विशाखापट्टनम और इसको क्या बोला जाता है? वाईजैक। अभी हाल ही में मैंने आपको बताया था इसको वाई, इसका जो आधुनिक नाम है वाईजैक। यहाँ पर आप बे ऑफ बंगाल देख सकते हैं, ये इसका जो बाउंड्री यहाँ पर तेलंगाना से भी लगती है, छत्तीसगढ़ से भी लगती है, ओडिशा से लगती है, इधर तमिलनाडु से लगती है, यहाँ पर कर्नाटक से लगती है, और ये जो है कर्नाटक यहाँ तक आ रहा है। तो ये आंध्र प्रदेश, इसकी जो कैपिटल है अमरावती यहाँ पर, क्लियर। और इसका हाई कोर्ट कहाँ पर बनाया जा रहा है? अमरावती में। तो नवीनतम हाई कोर्ट भी अमरावती ही है, आप लोगों को याद रखना है। चलते हैं आगे। अब हम जो है साथियों इंपॉर्टेंट सवालों को देख लेते हैं जो कि आपके एग्जाम के दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, हाल ही में मत्स्य सेतु ऐप के लिए ऑनलाइन मार्केट प्लेस लॉन्च किया है, कहां पर? इसका नाम क्या है? इसका नाम है गाइज एक्वा बाजार, आप लोगों को याद रखना है। ग्रामीण आजीविका पार्क स्थापित करने की घोषणा किस राज्य ने की है? छत्तीसगढ़ ने। हाल ही में विंग्स इंडिया 2022 का आयोजन कहां पर हुआ? हैदराबाद में हुआ था और ये नाम है इसका बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा ये हुई है कोलकाता में शुरू हुई है, हुगली नदी पर। सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला पहला राज्य गुजरात। तो चलिए अब आगे चलते हैं और अब अपना ये हमारे साथियों कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन थोड़ी सी। 77% जो डिस्काउंट चल रहा है उसके लिए आप लोग कोड यूज करना E D four double zero, आप लोगों को 77% का भारी भरकम डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप लोग इन कोर्सेज को, स्मार्ट कोर्सेज को अपना आप जो एनरोल कराना चाहते हैं। Mission S D M two point zero Samarpan batch, ये हमारे कोर्सेज चल रहे हैं जो कि Samarpan batch R O A R O के लिए है, जबकि mission S D M two point zero U P P C S के लिए तैयारी के लिए। इसमें आप लोगों की तैयारी बहुत ही एक नेक्स्ट लेवल की तैयारी कराई जाती है। क्लियर दोस्तों? तो चलिए अब इसके बारे में इंफॉर्मेशन और मतलब और अधिक जानकारी के लिए आप लोग कॉल कर सकते हैं, नीचे नंबर जो दिया गया है इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं, सारी बातों की जानकारी आप लोग काउंसलिंग ले सकते हैं। अब आगे चलते हैं और हम अपना अगला सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा जो इंपॉर्टेंट सवाल है गाइस वो है, हाल ही में गोबर से संपीड़ित पहली बायोगैस परियोजना किस कंपनी के द्वारा शुरू की गई है? तो गाइस ये जो बायोगैस परियोजना जो है, मतलब गोबर से संपीड़ित पहली बायोगैस परियोजना है, ये जो H P C L A company है, यहां पर आप देख रहे हैं, ये देखो फोटो खिंचाने के लिए एकदम टेढ़ा हो रहा है बंदा <laughs> इतना भी क्या शौक है ना फोटो खिंचवाने का, बाहर ना हो जाए फ्रेम से इसलिए बिल्कुल टेढ़ा हो रहा है। यह देखो इस चच्चा का हाथ पकड़ रखा है <laughs> इन्होंने। ये जो पहली बायोगैस परियोजना है ये किसने किसके द्वारा शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है गाइस एचपीसीएल के द्वारा। एचपीसीएल की फुल फॉर्म की बात करूं मैं बात दोस्तों आपसे, तो देखिए एचपीसीएल की फुल फॉर्म है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। आप लोगों को याद रखना है। क्लियर दोस्तों, किसने शुरू किया है इसको? एचपीसीएल के द्वारा, है ना। और इसके बारे में और मतलब गोबर से संपीड़ित पहली बायोगैस परियोजना है, ये आप लोगों लोगों को याद रखना। अवशिष्ट से ठीक है, अवशिष्ट से ये। और जो सरकार के द्वारा एक योजना शुरू करी थी गोवर्धन योजना, इस गोवर्धन योजना के तहत ही इसको जो है कंपनी के द्वारा शुरू किया जा रहा है, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर सारी बातें। और इसके बारे में और डिटेल में हम जानें, गोबर से क्यों, ताकि जो देखिए वेस्ट से वेल्थ जनरेट करना इसका उद्देश्य है। अवशिष्ट से ऊर्जा पोर्टफोलियो के तहत एचपीसीएल की पहली परियोजना होगी ये। और एचपीसीएल ने हरित ऊर्जा और पर्यावरण प्रबंधन के लिए प्रतिबद्धता की दिशा में एक उत्कृष्ट कदम के तहत कहां पर यह शुरू की गई है? राजस्थान के सांचौर में। आप लोगों को यह भी रख, याद रखना है। सांचौर कहां पर है? जालौर जिले में है ये सांचौर, ठीक है। तो यहां पर गोबर से संपीड़ित बायोगैस परियोजना की शुरुआत की है और इसका जो उत्पादन होगा साथियों, इसका उत्पादन करने के लिए प्रतिदिन 100 टन गोबर का उपयोग किया जाएगा, ठीक है, 100 टन गोबर का उपयोग किया जाएगा और इसका जो ऑटोमोबाइल ईंधन के रूप में इसका बाद में उपयोग किया जाएगा। परियोजना को क्या कहा है इन्होंने, कहा है कि एक साल की अवधि में इसको चालू करने का प्रस्ताव रखा गया है। ये सारी बातें हमने यहाँ पर इसके बारे में डिस्कस करी। नेक्स्ट, ये आप लोगों इसकी पीआईबी की कटिंग यहाँ पर देख सकते हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पर एचपीसीएल ने गोबर से संपीड़ित अपने पहले बायोगैस परियोजना को शुरू किया। यह परियोजना गोबरधन योजना के तहत विकसित की जा रही है। चलिए, ये सारी बातें हमने सौ टन गोबर का प्रयोग किया इसमें प्रस्तावित है, सारी बातें हमने डिस्कस कर ही ली हैं जो इसमें यहां पर दे रखी हैं, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट सवालों की बात कर लेते हैं। देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप स्थापित की जाएगी कहां पर? उत्तर प्रदेश में। अभी हाल ही में इसको हमने डिस्कस भी किया था। नेक्स्ट गोवर्धन योजना, इसकी शुरुआत कहां पर हुई है? 2000, मतलब कब हुई थी इसकी शुरुआत? 2018 में हुई थी, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है भारत की पहली वाणिज्यिक अंतरिक्ष वेधशाला कहां स्थापित होगी? तो गाइज ये होगी उत्तराखंड में। कहां पर? उत्तराखंड में स्थापित होगी। और नेक्स्ट है भारत की पहली मेडिकल सिटी पुणे में, इसका नाम है इंद्रायणी मेडिकल सिटी, ठीक है, Indrayani medical city, okay. Next है देश की पहली नाइट सफारी शुरू करने को मंजूरी दी है उत्तर प्रदेश सरकार ने, मतलब नाइट में भी यहां पर घूम सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है एशिया का सबसे बड़ा कॉम्प्रेस्ड बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन हुआ पंजाब में। क्लियर सारी बातें, तो ये हमने यहां पर डिस्कस किया इन सारी चीजों को। अब आगे चलते हैं और हमारा नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं गाइज। नेक्स्ट सवाल है भारत में कौन सा नया वायरस तेजी से फैल रहा है? देखिए आजकल गाइज बीमारियां वायरस इतना तेजी से फैल रहे हैं, कभी मंकी पॉक्स सामने आ जाता है, कभी वाय, कभी कोरोना, कभी ये, कभी वो, कभी लंपी स्किन रोग मवेशियों में जो भी फैला है, है ना। तो अब जो नया एक वायरस तेजी से फैल रहा है, एक तरफ मंकी पॉक्स फैल रहा है और दूसरी तरफ एक नया वायरस यहां पर आप देख रहे हैं, ये टमाटर के से यहाँ पर चकत्ते इसमें हो जाते हैं, तो इसको बोला गया टमाटर, बिल्कुल टमाटर के से ही है तो इसलिए इसका नाम टमाटर रखा गया है। टोमेटो फ्लू इसका नाम रखा गया guys, tomato flu. Tomato flu. अब आपके दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि सर ये तो ठीक है, लेकिन टोमेटो फ्लू क्यों कहा गया है? देखिए टोमेटो फ्लू इसको इसलिए कहा गया है कि जब ये ये वायरस एंटर करता है ना बॉडी में, तो बच्चे के शरीर में टमाटर के आकार के फपोले पड़ जाते हैं, लाल रंग के होते हैं और टमाटर बड़े जब हो जाते हैं थोड़ी दिनों बाद तो ये टमाटर के से हो जाते हैं, बिल्कुल टमाटर के आकार के, तो इसीलिए इसको टोमेटो फ्लू कहा गया है। कोई आधिकारिक नाम नहीं है अभी, चूंकि इसको रीजनल लेवल पर, क्षेत्रीय स्तर पर इसमें क्योंकि टमाटर के से फपोले पड़ते हैं इसीलिए इसको टोमेटो फ्लू कहा गया है। क्लियर। ये जो बीमारी है गाइस, ये रेयर वायरल इन्फेक्शन है और भारत कहाँ से शुरू हुआ है? केरल से शुरू हुआ है। ज़्यादातर बीमारियां केरल से ही शुरू हो रही हैं आजकल। और ये जो बच्चों में ये बीमारी होती है टोमेटो फ्लू, 10 वर्ष से कम उम्र के बच्चों में होती है। डेथ रेट बिल्कुल कम है, कोई ज़्यादा खतरनाक नहीं है, लेकिन कुछ दिनों के बाद ये ठीक हो जाता है। लक्षण क्या है इसके? देखिए, इसमें बुखार आता है, भूख नहीं लगती है, गले में खराश होती है और नाक से पानी निकलना यानी नाक बहना, ये सभी इसके लक्षण हैं। और जो लैंसेट की एक रिपोर्ट आई थी अभी, उसमें कहा था कि भारत में एक नई बीमारी की शुरुआत हुई है, लेकिन देखो हमारी जो सरकार है, हेल्थ मिनिस्ट्री ने इसको बिल्कुल खारिज कर दिया है, कहा है कि ये कोई नई बीमारी नहीं है, ये पुरानी बीमारी है और ये बीमारी हाथ पैर मुंह की बीमारी का एक नया वेरिएंट है। सरकार ने यह भी कहा है कि ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, खतरनाक नहीं है ये बीमारी, अपने आप खत्म हो जाती है कुछ दिनों के बाद। लैंसेट के मुताबिक लैंसेट ने कहा है कि अगर इस बीमारी को फैलने से नहीं रोका गया तो ये अभी फिलहाल बच्चों में हो रही है, बच्चों के बाद ये बड़े लोगों में भी फैल सकता है। तो ये सारी बातें हमने डिस्कस की लैंसेट की रिपोर्ट के हवाले से और बाकी सब चीज़ों के हवाले से। तो चलिए अब आगे चलते हैं और अपना अगला सवाल देखते हैं। भारत में मंकी पॉक्स का पहला केस कहाँ सामने आया? केरल में। वीके पॉल समिति, देखो वीके पॉल समिति हाल ही में इसको गठन किया गया था, मंकी पॉक्स के निगरानी के लिए इसको गठन किया गया था वीके पॉल की अध्यक्षता में, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट, लंपी रोग के लिए कौन सी स्वदेशी, ये है स्वदेशी सी, कौन सी स्वदेश स्वदेशी वैक्सीन विकसित की है? प्रोवैक, लंपी रोग के लिए आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में ओमिक्रॉन वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश ब्रिटेन बन गया, यानी कि ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है कोरोना का, उसके लिए जो वैक्सीन है उसको मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? ये बन गया गाइज ब्रिटेन, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है क्लैड वन, क्लैड टू ए और क्लैड टू बी, ये क्या है? ये गाइज ये वेरिएंट हैं वायरस के, कौन से वायरस के? मंकी पॉक्स के, आप लोगों को याद रखना है। मंकी पॉक्स के आप लोगों से डायरेक्ट ऐसे ही सवाल पूछे जाएंगे, क्लैड वन, क्लैड टू ए, ये सब क्या है? तो साथियों ध्यान रखिएगा ये मंकी पॉक्स के वेरिएंट है, मंकी पॉक्स के जो वायरस है उसका वेरिएंट है। हर घर दस्तक अभियान ये किससे संबंधित है? तो गाइज हर घर दस्तक अभियान टीकाकरण से संबंधित है। ये सभी बातें हमने डिस्कस करी, सभी हमने चीज़ें अच्छे से जानकारी हासिल करी। अब आगे चलते हैं और हम अपना अगला सवाल देख लेते हैं कि हाल ही में हिंदी भाषा का साहित्य युवा अकेडमी पुरस्कार 2022 किसे दिए जाने की घोषणा करी है? इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा पुरस्कारों में हिंदी भाषा का साहित्य युवा अकेडमी, ध्यान रखा युवा अकेडमी पुरस्कार है ये। देखो जैसा कि आप जानते हैं जो साहित्य अकेडमी होती है गाइज, वो तीन प्रकार पुरस्कार घोषित करती है। कौन कौन से? पहला साहित्य अकेडमी पुरस्कार, ठीक है, कौन सा? साहित्य अकेडमी या अकादमी पुरस्कार।
ठीक है, दूसरा साहित्य युवा अकेडमी पुरस्कार, ठीक है, युवाओं के लिए बाल साहित्य अकेडमी बाल पुरस्कार। तो ये तीन तरह के पुरस्कार घोषित किए जाते हैं साहित्य अकेडमी के द्वारा, ठीक है ना। अभी जो फिलहाल गाइज वो युवा, युवा पुरस्कार और बाल पुरस्कार, ये दो पुरस्कार घोषित किए हैं साहित्य अकेडमी में। तो इसी के तहत ये पूछा आपसे कि हिंदी भाषा का साहित्य युवा अकेडमी पुरस्कार किसको दिया गया है। यहां पर आप देख रहे हैं इनको, ये हैं भगवंत अनमोल, ये भगवंत अनमोल को दिया गया है और हिंदी भाषा का दिया गया है। उर्दू भाषा का, उर्दू भाषा का दिया गया है गाइस मकसूद आफाक को, और संस्कृत भाषा का दिया गया है श्रुति कानेटकर को, ठीक है। ये तो है युवा एकेडमी पुरस्कारों की बात। बाल पुरस्कारों की बात करेंगे, पहले आप ये जान लीजिए। देखिए साहित्य अकेडमी ने वर्ष 2022 के लिए युवा पुरस्कार और बाल साहित्यकार पुरस्कारों की घोषणा करी। इसके अलावा अकेडमी ने 23 भाषाओं में युवा पुरस्कार और 22 भाषाओं में बाल साहित्य पुरस्कारों की घोषणा। देखो आप लोगों को याद रखना है, जो युवा पुरस्कार हैं साहित्य अकेडमी युवा पुरस्कार, वो कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं? 23 भाषाओं में, क्लियर। जबकि जो बाल साहित्य पुरस्कार है वो कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं? ये दिए जाते हैं 22 भाषाओं में, जो संविधान की 22 भाषा हैं। जबकि जो साहित्य अकेडमी पुरस्कार है वो कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं? शायद गाइज वो दिए जाते हैं 24 भाषाओं में। आप लोगों को याद रखना है, समझ में आ रहा है ना, कंफ्यूज तो नहीं हो रहे? देखिए जो साहित्य अकेडमी पुरस्कार है वो 24 भाषाओं में दिए जाते हैं। अब आप कहेंगे कि सर संविधान में तो 22 भाषा ही है। हाँ बिल्कुल, देखो संविधान की 22 भाषा प्लस में इंग्लिश, चौबीस भाषाओं में तो दिया जाता है साहित्य अकेडमी पुरस्कार। जबकि जो साहित्य अकेडमी युवा पुरस्कार है वो 23 भाषा में दिया जाता है। 23 भाषा कौन सी? 22 भाषा तो संविधान में जो सम्मिलित है हमारी 8वीं अनुसूची में, और एक भाषा है इंग्लिश। क्लियर गाइज? चलिए नेक्स्ट है, जो बाल साहित्य पुरस्कार हैं वो संविधान में जो 22 भाषाएं उनमें दिए जाते हैं। कंफ्यूजन दूर, क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, कानपुर निवासी भगवंत अनमोल को उनकी पुस्तक है प्रमेय, प्रमेय के लिए दिया गया है युवा साहित्य पुरस्कार, आप लोगों को युवा साहित्य अकेडमी पुरस्कार। और इस पुस्तक का प्रकाशन किसने किया है? राजपाल एंड सन्स ने इसका प्रकाशन किया है। आप लोगों को याद रखना, भगवंत अनमोल का नाम आप लोगों को याद रखना है। और बातें हम लोग और पुरस्कारों की बात करें तो हिंदी के पुरस्कार की बात करी हमने। अब देखो उर्दू का पुरस्कार किसको दिया गया है गाइस? ये दिया गया मकसूद आफाक को। इनकी कविता संग्रह है वो है गिरिया, गिरिया के लिए इनको दिया गया है। जबकि संस्कृत भाषा में दिया गया है। आप लोगों को पूरी 22 के 22 याद रखने की जरूरत नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने यहां पर शामिल कर दिए गए हैं। इंपॉर्टेंट सिर्फ हिंदी और अंग्रेजी ही है, मैंने यहां पर उर्दू और संस्कृत भी शामिल कर दिया गया है। संस्कृत भाषा ये दिया गया श्रुति कानेटकर को, और इनकी जो पुस्तक है कविता संग्रह है श्रीमती चरित्रम, इसके लिए दिया गया है।
नेक्स्ट है अंग्रेजी। तो गाइज जो नेक्स्ट पुरस्कार है वो है अंग्रेजी। अंग्रेजी के लिए किसे दिया गया है? तो गाइज इंग्लिश के लिए दिया गया है मिहिर वत्स को। आप लोगों को याद रखना है, किसको? मिहिर वत्स को दिया गया है। क्लियर, इंग्लिश भाषा का। अब ये तो हो गई युवा पुरस्कारों की बात, साहित्य अकेडमी के जो युवा पुरस्कार है। अब बाल साहित्यकारों की बात करें कि बाल साहित्यकार पुरस्कार 2022 की विजेता कौन कौन से हैं? हिंदी में क्षमा शर्मा को दिया गया है, इनकी कहानियां को चुनिंदा बाल कहानियों के लिए दिया गया है। उर्दू में जफर कलामी को दिया गया हौसलों की उड़ान के लिए, और अंग्रेजी का अर्शिया सत्तार को दिया गया है महाभारत फॉर चिल्ड्रन के लिए। तो ये बातें हमने यहाँ पर डिस्कस करी हैं। अब आगे चलते हैं। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट सवाल है गाइज। नेक्स्ट है कि साहित्य अकेडमी पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिया जाता है? 24 भाषाओं में दिया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार ये दिया गया गाइज गीतांजलि श्री को, कौन सी पुस्तक के लिए? इनकी जो पुस्तक है वो है टॉम्ब ऑफ द सैंड। रेत समाधि का इंग्लिश अनुवाद है टॉम्ब ऑफ द सैंड, और जो टॉम्ब ऑफ द सैंड है साथियों उसका ये मतलब रेत समाधि को अनुवाद किसने किया, ट्रांसलेट किसने किया इंग्लिश में? डेजी रॉकवेल ने। आप लोगों को नाम याद रखना है इनका भी, डेजी गोयल। नेक्स्ट, राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 शीर्ष राज्य कौन है? ये उत्तर प्रदेश। और स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार ये सुरेश रैना को दिया गया है, सुरेश रैना को आप लोगों को याद रखना है। क्लियर। नेक्स्ट है बोल्टजमान मेडल 2022 ये दिया गया गाइस दीपक धर को। क्लियर। और नेताजी अवार्ड शिंजो अबे, जो कि जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं, इनकी हाल ही में हत्या कर दी गई थी गोली मार करके। इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखिएगा, नेताजी अवार्ड 2022। नेक्स्ट हमारा सवाल है गाइस वो है हाल ही में इंडिया क्लीन एयर समिट 2022 कहां शुरू हुआ है? तो गाइस ये हुआ है बेंगलुरु में। Clear. India clean air summit का चौथा संस्करण कहां पर हुआ? बेंगलुरु में शुरू हुआ है। इसका आयोजन centre for air pollution studies और centre for study of science technology and policy के द्वारा किया गया है। चार दिवसीय शिखर सम्मेलन है ये, और इसका उद्देश्य है वायु प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन, इन सब के जो कैसे सॉल्यूशन इनका निकाला जाए उन सब पर विचार विमर्श करना, ये सभी इसका उद्देश्य है। थीम क्या है इस बार की? इस बार की थीम है guys the right to life citizens at the centre of science, ये इसकी थीम है। ये हमने बात करी एयर समिट के बारे में। अब ये यहाँ पर देखो कर्नाटक के बारे में, ये कर्नाटक का मैप आप यहाँ पर देख सकते हैं, और ये है कर्नाटक के गवर्नर थावरचंद गहलोत, बेंगलुरु इसकी कैपिटल है, बासवराज बोम्मई ये इसके चीफ मिनिस्टर हैं। कर्नाटक के जो हम लोक नृत्यों को यानी कि डांसों की बात करें तो आप लोगों को एक डांस याद रखना है, यक्षगान नृत्य। और कुछ इनके डांस हैं वो डोलू कुनीथा नृत्य है, नागमंडला डांस, जुडू हेली, कृष्ण परिजात, भूता आराधना, वीरागसे और बैलाटा। इसके अलावा इसके कुछ लोकप्रिय त्यौहार कर्नाटक के वो हैं कंबाला महोत्सव, आप लोगों को इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा, हम्पी महोत्सव, गौरी महोत्सव, पट्टडकल, महामस्तकाभिषेक, ये सभी इनके क्या हैं, डांसेज हैं। इंपॉर्टेंट सवालों की अगर बात करें तो देखिए कॉफी का शीर्ष उत्पादक कौन सा राज्य है? कर्नाटक। इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में है। कोलार किस लिए प्रसिद्ध है? केजीएफ। ये है साथियों गोल्ड फील्ड, सोने के लिए फेमस है कोलार, सोने की खान, आप लोगों को याद रखना है। कंबाला दौड़, ये कीचड़ में भैंसों की दौड़ की कराई जाती है और ये कर्नाटक में कराई जाती है, आप लोगों को याद रखना है। बाबा बूदन की पहाड़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी कर्नाटक में है। और विरूपाक्ष मंदिर, विरूपाक्ष मंदिर का साथियों ये कर्नाटका में ही है, तुंगभद्रा नदी के तट पर है, तुंगभद्रा नदी के तट पर। और कौन से भगवान को समर्पित है? तो इसकी जो डाइटी है वो भगवान शिव विरूपाक्ष रूप है, उनको यह समर्पित है, समर्पित है विरूपाक्ष मंदिर, आप लोगों को याद रखना है। अगला जो हमारा सवाल है वो है हाल ही में किस समूह ने नई दिल्ली टेलीविजन लिमिटेड NDTV, NDTV इसमें 29.2% की हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया। तो किसने यहां पर देख रहे हैं, ये अडानी, ये NDTV तो गई अब है ना, ये वही NDTV है गाइज। आप लोगों ने फेमस पत्रकार एंकर का नाम सुना होगा रवीश कुमार, है ना, जिनको रेमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया था। एकदम मुखर एंकर हैं, जिनको बोला है सरकार के सभी पॉलिसी पर एकदम मुखर बोलने वाले, जो आज के टाइम में जो एकमात्र कोई पत्रकार है तो वो है रवीश कुमार, बाकी तो सब बिके हुए हैं। तो देखिए नई NDTV की बात करें तो 29.2% की हिस्सेदारी खरीदी है किसने, ये खरीदी है गाइस अडानी ग्रुप ने। और इन्होंने कहा है ये अब डिमांड भी कर रहे हैं कि हमें 26% और दे दीजिए भैया, तो 29% और 26% भी अगर इनको मिल गया तो फिर तो मालिक यही हो जाएंगे NDTV के, क्योंकि कोई भी कंपनी का अगर 51% से अधिक शेयर किसी के पास होते हैं तो मालिक वही होता है, क्लियर, उसी के ओनरशिप में आ जाती है। तो ध्यान रखिएगा अडानी समूह ने नई दिल्ली, NDTV की फुल फॉर्म क्या है, NDTV की फुल फॉर्म है नई दिल्ली टेलीविजन लिमिटेड, इसमें हिस्सेदारी अधिग्रहण की है, 29.18% हिस्सेदारी इन्होंने खरीद ली है और ये चाह रहे हैं कि 26% और मिल जाए। अब देखिए NDTV, NDTV के कुछ तीन न्यूज चैनल है, NDTV twenty four into seven, NDTV India और NDTV profit, ये इसके न्यूज चैनल है, आप लोगों को याद रखना है। अब अगर इंपॉर्टेंट सवालों की बात करें तो हाल ही में PNB में किन दो बैंकों का विलय हुआ है? ओरिएंटल बैंक और यूनाइटेड बैंक। देना बैंक और विजया बैंक का विलय ये हो गया है साथियों BOB यानी कि बैंक ऑफ बड़ौदा। RBI की स्थापना यंग हिल्टन आयोग की सिफारिश पर की गई थी। और RBI के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? ये थे गाइस CD Deshmukh, आप लोगों को याद रखना है नाम इनका, CD Deshmukh. Next है मौद्रिक नीति समिति। मौद्रिक नीति समिति के गवर्नर होते हैं RBI के, मतलब इसके हेड कौन होते हैं? RBI के गवर्नर। छह इसमें सदस्य होते हैं, तीन RBI से होते हैं और तीन ही गवर्नमेंट से होते हैं। तो ये सारी बातें हमने मौद्रिक नीति समिति के बारे में जानी। ये आज का सवाल है गाइस, जल्दी से इसको अटेम्प्ट करिए आप लोग। नीचे आप लोगों को करना क्या है, देखिए नीचे आप लोग कमेंट सेक्शन में अटेम्प्ट करना है और वीडियो को पहले पॉज करिए इस पर और इस जो ये सवाल है इस सवाल को आंसर करिए नीचे से, मतलब नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर करना है, नीचे से नहीं। शोधकर्ताओं की एक टीम ने भारत और किस देश में लंबी उंगलियों वाले चमगादड़ों की एक नई प्रजाति की खोज की है? तो किस देश ने मिलकर के की है? जल्दी से आप लोग आंसर करिए नीचे। आगे चलते हैं, हम कल का रिवीजन कर लेते हैं। ये है साथियों क्विक रिवीजन देख लेते हैं 25 तारीख का, 25 अगस्त 2022।
प्रतिवर्ष विश्व गुजराती भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है 24 अगस्त को विश्व गुजराती भाषा दिवस। यहाँ के जो लेखक, साहित्यकार, कवि नर्मद, उनकी जयंती पर यह मनाया जाता है। हाल ही में संपन्न हुआ अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी ओलंपियाड में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा? तो गाइस भारत जो पदक, पदक तालिका में तीसरे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट, शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के रक्षा मंत्रियों के सम्मेलन का आयोजन कहां हो रहा है? यह हो रहा है उज्बेकिस्तान में। वर्ष 2022 के लिए पुलित्जर पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो गाइज ये चुना गया है Fahmida Azeem, Anthony Dale, Anthony Dale Colonel, Josh Adams, यानी कि चारों को इस चुना गया। Right answer D. Bharat ने किस राज्य के गरबा नृत्य को यूनेस्को की सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल करने के लिए नामित किया है? तो यूनेस्को की जो सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया है गुजरात के गरबा नृत्य को, मतलब शामिल नहीं किया है, अभी हो जाएगा, अभी इसको नॉमिनेट किया है भारत सरकार के द्वारा। नेक्स्ट, हाल ही में एशियाई अंडर 18 चैंपियनशिप में भारतीय पुरुष वॉलीबॉल टीम ने कौन सा पदक जीता है? कांस्य पदक जीता है। एशिया के सबसे बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो गाइज ये किया गया है एशिया के सबसे बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल का उद्घाटन हरियाणा में। नेक्स्ट, हाल ही में डीआरडीओ ने वीएल यानी कि vertical launch short range surface to air missile का सफल परीक्षण कहां से किया है? यह किया गया है चांदीपुर से, ओडिशा में चांदीपुर से, ठीक है। राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन कहां पर किया जाएगा? राजस्थान में किया जाएगा। 30 लाख खिलाड़ी भाग लेंगे। ग्रामीण पंचायत स्तरों पर इसका आयोजन किया जाएगा, मतलब, और 29 अगस्त से शुरू हो रहे हैं। शेरू इसका शुभंकर है। सारी बातें आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला किस देश में स्वामी विवेकानंद और स्वतंत्रता सेनानी पांडुरंग खान खोजे की प्रतिमाओं का अनावरण करेंगे? तो साथियों ये करेंगे कहां पर? मैक्सिको में। गाइज ये थी आज की डिस्कशन और ये हमारे स्मार्ट कोर्सेज जिनके बारे में आप लोग अधिक जानकारी के लिए इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। मिशन एसडीएम 2.0 और समर्पण बैच 77% का डिस्काउंट चल रहा है साथियों यहां पर। इस 77% के डिस्काउंट के लिए आप लोगों को कोड यूज करना है E D four double zero. Clear? ये कोड यूज करना है। जब आप ये इस कोड को यूज करेंगे तो आप लोगों को डिस्काउंट मिल जाएगा। ध्यान रखिएगा, कोड यूज जरूर यूज करना आप लोगों को E D four double zero. और मिशन एसडीएम 2.0 के तहत आप लोगों को यूपी पीसीएस की तैयारी कराई जाती है। यहाँ पर आप लोगों को प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों ही फेजेस की बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयारी कराई जाती है एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा। आपकी तैयारी को एक अलग लेवल पर ले जाने के लिए, नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज। और समर्पण batch R O A R O की तैयारी कर रहे हैं आप लोग तो उसके लिए समर्पण बैच है। समर्पण बैच में आप लोगों को क्या होगा, आप लोगों को मिलेगा आर ओ आर ओ के लिए प्री और मेंस की संपूर्ण तैयारी, 300 घंटे का स्मार्ट कार्यक्रम, प्रतिदिन दो लाइव क्लासेज पर डे के हिसाब से, और रिकॉर्डेड क्लासेज भी यहाँ पर मिलेंगी। सभी कक्षाएं एक्सपर्ट फैकल्टीज द्वारा की जाएंगी। और अगर मैं इस लैंग्वेज यानी कि बैच के मीडियम की बात करूं तो गाइज ये दोनों ही बैच बाइलिंगुअल हैं, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही में, दोनों ही लैंग्वेजेस में अवेलेबल हैं। और इसके अलावा आपका मूल्यांकन यहाँ पर आप मिशन एस डी एम में आप लोगों को टेस्ट सीरीज भी होगी आप लोगों की, और <clears throat> डेली बेसिस पर आप लोगों की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाएगी। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो साथियों ये थी आज की डिस्कशन। अब बताइए अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो किसी भी तरह की, आपको सेशन कैसा लग रहा है, कोई सुधार करना है, क्या करना है, क्या सब कुछ, उसके बारे में भी आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी, अपना जो सजेशन दे सकते हैं। अब बताइए आपकी कोई क्वेरी हो तो वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं। तो वीडियो को इसी के साथ में एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you, thank you so much.